टाइब कितनी जल्दी बीच जाता है पता ही रही चलता आज जब सोचने बैठी तो अपने वो कॉलेज की यादेत आ जाओ गए फ्रेंट्स के साथ की ये मस्ती, गूबना, ग्लासेस बंक करना, लाइबरेजरे में बाते करना कितना कुछ किया था हम दे, पर आज वो सब यादे रहे गए एक ऐसी आप भी है, जो आज ताजा होगी है, वो मैं आपके साथ शेयर कर दो जाती एक लड़का था, जिसको मैं एकसर देखा करती थी पर इसका मतलब यह नहीं कि मैं उसे पसंद करती थी, बस उसकी हरकते कुछ ऐसी थी जो मुझे मजबूर करती थी, उसे नोर्टीस करने के लिए सुबह उटते ही, बालकनी में हवा खाने निकलो तो सबसे पहले उसका ही चाहरा नजर आता था और मुझे एक स्माइल के साथ हाई कहता था अब आप यह सोच वे होंगे कि वो मुझे ही देखने के लिए बालकनी में आता होगा आपकी सोच मुझे पता है, लेकिन असा कुछ नहीं था हाँ, वो बालकनी पर किसी का प्यारा सा चाहरा देखने आता था पर वो में नहीं, मेरी फ्रेंट थी जिसका चाहरा वो देखने आता था पर गलती से उसे बालकनी पर मेरा ही चाहरा देखने को मिलता था क्योंकि मेरी फ्रेंट आलसी थी, दुआ उटती ही नहीं थी कॉलेज में भी गेट से हमारा इंतिजार करता था हमारी तरफ तो इस तरह से आता था कि लगता था जैसे कुछ कहना चाहता है हमारे सामने पोच्छते ही एक स्मेल देखे वहां से भाग जाता था पर मुझे अकेले देखकर मेरे पास आकर इतनी बाते करता था कि मैं उस लड़की को समझी नहीं पाती थी मुझसे बार बार कहता था तु मेरी फ्रेंड है न तो मेरे लिए अपनी फ्रेंड से बात करना रमेशा मेरे पीछे पढ़ा रहता था उसने जैसे मुझे डाकिया समझ लिया था मैं उसे मना करना चाहती थी पर पता नहीं क्यों उसके इनोसेंसे चाहरब देखकर उससे मना ही नहीं होती थी फिर एक दिन मेरी फ्रेंड ने कहा चल ठीक है मैं उससे मिली लेती ये बात सुनकर मुझे ये समिज़ नहीं आ रहा था कि मैं खुश हूँ या दुखी हूँ पर मेरी फ्रेंड ने उससे अपना फ्रेंड बना दिया उसके सामने तो उसकी जमान खुली नहीं पर मेरे पास आकर रोने लगा रोती शकल देखकर मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था मन कर रहा था अपनी फ्रेंट को बहुत टांटू क्योंकि उसकी वेज़े से वो रो रहा था अरे नहीं इसका मतलब ये नहीं कि मैं उसे पसंद करती थी पस मैं किसी को दुखी नहीं देख सकती मुझे सब के हस्ते वे चाहरे पसंद है वो तो फिर भी मेरा अच्छा दोस्त था अगले सुबह में बालकनी पर नहीं गई मैंने अपने फ्रेंट को उठा कर बालकनी पर बेज़ देया पर कॉलेज में जब मिला तो उसका मिज़ाज कुछ बदला सा लग रहा था उसमें पूछा आज तुम बालकनी पर क्यों नहीं आई मैं थोड़ी सी बीजी थी तो मैं जल्दवाजी में वहां से चली गई पर पता नहीं वो क्यों मुझे ढूण रहा था और मैं उससे भाग रहे थी ये बात मुझे भी समझ नहीं आई पर मैं उससे बात करने से डर रहे थी जब मैंने अपनी फ्रेंड के साथ देखा तो मेरा मन हुआ कि मैं उनकी बाते सुनू उसने मेरी फ्रेंड से कहा कि पता नहीं कैसे वो मुझे पसंद करने लगा है उसके बात सुनकर पता नहीं क्यों मैं बधी में हस रही थी पर इसका मतलब यह नहीं कि मैं उसे पसंद करती थी पस मैं उसकी हरकते देख रही थी शायद इसलिए मैं बधी में रहा सरी थी